Hello everyone, welcome back to my class, second English. So, today we will discuss about one and many. So, हमने rule number one and two and three पढ़ लिया था, आज हम परहेंगे rule number four. क्या है इसमें? Add V-E-S. हमें V-E-S add करना है, बट कहां add करना है? यह भी देखिए. जो भी आपको singular noun या फिर singular word जो है, उसके last में आपको F या F-E में से कोई भी word दिखाई थे. तो उसको हमें remove करना है, मतलब उसको हटा कर उसकी जेकर हमें क्या बनाना है, लगाना है, V-E-S लगाना है. क्या लगाना है? V-E-S लगाना है. दुबारे देखिए यह rule, आपको add V-E-S करना है, मतलब आपको V-E-S add करना है, वो भी किसकी जगह है? F और F-E, मतलब जो word आपका, जो singular noun आपका F-E या F से खतम हो रहा है, उसको हटा देना है, और उसकी जगह V-E-S लगाना है. तो हमारा first sentence देखिए, knife, K-N-I-F-E, knife, knife आप सब भी जानते हैं, चको को कहते हैं, ठीक है, जिस चूरी को कहते हैं, जिसे हम vegetables कट करते हैं, fruits कट करते हैं, अगर एक knife है तो वो knife, और अगर कई सारे हैं तो वो knives, यह देखिए, मैंने F-E को हटा दिया और उसकी जगह V-E-S लगाया है, तो यह क्या बन गया हमारा, knives, क्या बन गया, knives, second number देखिए हमारा, W-O-L-F, wolf, wolf, wolf के अंदर आपको last में दिख रहे हैं, अगर एक wolf है, तो उसे wolf ही कहेंगे, और कई सारे हैं, तो wolves, क्या कहेंगे हम उसे, wolves, तो देखिए, इसमें जो F हैं, इसको हम remove करके, इसको remove करके, इसके जिगर क्या लगा देंगे हम, V-E-S, तो यह हमारा क्या बन जाएगा, W-O-L-V-E-S, wolves, क्या बन जाएगा हमारा, wolves, third number देखिए हमारा, H-A-L-F, half, H-A-L-F, half, अगर इसमें भी हम देखें, तो हमें last में F दिखा ही दे रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इ इसको हम remove कर देंगे, और इसकी जिगर हम V-E-S लगा देंगे, देखिए, क्या बन जाएगा हम, H-A-L-V-E-S, हाल्स, क्या बन जाएगा, हाल्स, तो देखा आपने, जो भी आपको singular में F दिखाई दे, last में जिसके N में F दिखाई दे, या F-E दिखाई दे, उसको remove करके हम उसकी जिगर V-E-S लिखना है, फोर नमबर देखिए हमारा, L-I-F-E, L-I-F-E, life, life के बार में सभी जानते हम, ठीके न, तो यह जो life है, इसके N में देखिए, यह क्या है, F-E-R है, तो हम इसको क्या कर देंगे, इसको remove करके क्या कर देंगे, V-E-S लगा देंगे, क्या बन जाएगा, lives, तो आपको यह rule अच्छे से समझ में आ गया, तो चले हम नेक्स्ट रूर पर चाहते हैं, okay, so, हमारा rule नमर फाइव देखिए, आप क्या है, rule नमर फाइव कहता है, change in a vowel, change in a vowel, तो इसके अंदर हमको inner vowel change करना है, अब आप सभी सोचेंगे, अगर जिसने first class में vowels नहीं पड़े हैं, vowels क्या होते हैं, तो मैं आपको बदा दिती हूँ, अब सभी ने ABCD तो पड़ी है, ABCD के अंदर जो A, A, E, I, O, U, यह five words हैं, यह five, आपको letter दिये हैं, A, E, I, O, U, यह जो five letter है, यह हमारे vowels होते हैं, और बाकी जितने भी बच गए हैं आपके, ABCD के अंद होते हैं, तो याद रखना कि जहां पर A, E, I, O, U दिखाई दे, मतलब यह हमारे vowels हैं, ठीक है ना, तो inner vowel मतलब जो किसी word के inner, मतलब बीच में vowels आ रहे हैं, हमें उनको change करना है, बीच में आ रहे हैं, ठीक है ना, तो इसमें देखिए हमारा first क्या है, first number दे रखा है, F, O, T, foot, F, O, T, foot, आप सभी हमारे जो एक पैर होता हैं, उसको हम foot कहते हैं, अगर आपके एक पैर की बात करें, तो एक पैर को foot ही कहेंगे, लेकिन अगर दोनो feet को साथ में, दोनो हैं, तो उनको हम foot नहीं कहेंगे, उनको feet कहेंगे, क्या कहेंगे, feet, मतलब double O की जगए, यह जो inner vowel इसको change कर दिया, हमने, किसमें कर दिया, change कर दिया, इसको किसमें कर दिया, convert, double E में कर दिया, तो foot का क्या हो गया, feet, क्या हो गया foot का, feet, तो आपको समझ में आ गया, inner vowel कैसे change करते हैं, second number देखिए, mouse, अब mouse, अगर एक है, तो उसको mouse ही बलाएंगे, लेकिन अगर mouse एक से देखो, यह O जो है, इसकी जगह, यह next vowel, मतलब I में convert हो गया, O की जगह, किसमें convert हो गया, I, mouse का क्या हो गया, mice हो गया, देखा आपने, mouse का क्या हो गया, यह, mice हो गया, third number देखिए हमारा, G, O, S, E, goose, G, O, S, E, goose, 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 goose के अंदर यह double O दिख रहा है, इसको हमने किसमें convert कर कर दिया, किसमें convert कर दिया, double E में, और यह क्या बन गया, geese, क्या बन गया, यह, geese, four number देखिए हमारा, M, A, N, man, जब एक आदमी हमारे सामने खड़ा है, तो उसको हम man कहेंगे, क्या कहेंगे, हम उसको man कहेंगे, लेकिन अगर एक से ज़्यादा आदमी हमारे सामने खड़ क्या हमारे सामने खड़ा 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 हमारे सामने